फ्रेंड्स, आप लोगों को इस नए वीडियो में फिर से तहे दिल से स्वागत है। यदि आप लोग मेरे इस वीडियो के पहले पार्ट और सेकंड पार्ट को आप लोग यदि नहीं देखे होंगे तो आप लोग मेरे चैनल में जाकर पहले पार्ट और सेकंड पार्ट को अवश्य ही देख ले। ये मेरे cgt का थर्ड पार्ट है। चलो फिर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन है, शिशु के मस्तिष्क का वजन होता है। तो दोस्तों, शिशु के मस्तिष्क का वजन 350 ग्राम होता है। प्रश्न दूसरा है, वयस्क व्यक्ति के मस्तिष्क का वजन होता है। तो वयस्क व्यक्ति के मस्तिष्क का वजन जो होता है वो 1400 ग्राम होता है। प्रश्न तीसरा है हमारा, दो बार आने वाले दांतों की संख्या है। तो दो बार आने वाले दांतों की संख्या जो है वह 20 होती है दोस्तों। अब हमारा चौथा क्वेश्चन है, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह कथन किसका है? तो आप लोग याद रखना दोस्तों, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह कथन जो है वह अरस्तु का है। हमारा पांचवा क्वेश्चन, बालक में समाजीकरण का प्रारंभ किस अवस्था में होता है? तो बालक में जो समाजीकरण का जो प्रारंभ जो होता है दोस्तों, वह शैशवावस्था में होता है। ठीक है, हमारा छठा क्वेश्चन है, बालक का समाजीकरण किस अवस्था में पूर्ण हो जाता है? तो इसका उत्तर है किशोरावस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सातवां क्वेश्चन है, बालक की गिरोह की अवस्था किस अवस्था को कहा गया है? तो इसका राइट आंसर है बाल्यावस्था को बालक की गिरोह का अवस्था कहा जाता है। फिर हमारा आठवां क्वेश्चन है, बालक में नकारात्मक सोच किस अवस्था में उत्पन्न होती है? तो बालक में जो नकारात्मक जो सोच होती है वह किशोरा अवस्था में ही प्रारंभ हो जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा नौवां क्वेश्चन है, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया? तो इसका उत्तर है बंडूरा और वाल्टर ने दिया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, दसवां है, मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत किसने दिया? इसका उत्तर है एरिक्सन ने दिया है। प्रश्न ग्यारहवां है, वर्तमान में विद्यालय जाने की उम्र क्या है? इसका उत्तर है 3 वर्ष। अब बारहवां क्वेश्चन है, औपचारिक शिक्षा प्रारंभ होने की उम्र है। इसका उत्तर है 6 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा प्रश्न 13, शर्म की अवस्था कहा जाता है। इसका उत्तर है बाल्यावस्था को ही शर्म की अवस्था कहा जाता है। ठीक है, हमारा चौदह क्वेश्चन है, अनुकरण की अवस्था कहा जाता है। इसका उत्तर है शैशवावस्था को अनुकरण की अवस्था कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा पंद्रहवां क्वेश्चन है, स्वप्रेम की भावना किस अवस्था में होती है? इसका उत्तर है शैशवावस्था में ही स्वप्रेम की भावना उत्पन्न होती है या फिर वही उसकी अवस्था है। ठीक है, शैशवावस्था में ही स्वप्रेम की भावना की अवस्था कहा जाता है शैशवावस्था को। अब हमारा सोलहवां क्वेश्चन है, सामाजिकता को मापने की विधि है? तो इसका उत्तर है सोशियोमेट्री है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा सत्रहवां क्वेश्चन है, वाइनलैंड सोशियोमेट्री स्केल का निर्माण किसने किया है? इसका उत्तर है एडलर ने। हमारा अठारहवां क्वेश्चन है, एक वर्ष में बालक का वजन जन्म के समय का हो जाता है? इसका उत्तर है तीन गुना। अब हमारा उन्नीसवां क्वेश्चन है, छः माह में बालक का वजन जन्म के समय का हो जाता है? तो इसका उत्तर है दो गुना। प्रश्न बीसवां है, जन्म के समय बालक की लंबाई होती है? इसका उत्तर है बीस इंच होती है। ठीक है, हमारा इक्कीसवां क्वेश्चन है, बच्चों को सबसे पहले भाषा का ज्ञान कहाँ से होता है? तो इसका उत्तर है अपने परिवार से ही बच्चों को जो सबसे पहले भाषा का ज्ञान होता है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईसवां, छठवीं कक्षा में पढ़ने वाले बालक का शब्द भंडार लगभग कितना होता है? इसका उत्तर है पचास हजार शब्दों तक। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा तेईसवां क्वेश्चन है, दसवीं कक्षा में पढ़ने वाले बालक का शब्द भंडार लगभग कितना होता है? इसका उत्तर है अस्सी हजार शब्दों तक। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा चौबीसवां क्वेश्चन है, लड़का एवं लड़कियों में से किसका शब्द भंडार अधिक होता है? तो इसका उत्तर है लड़कियों का शब्द भंडार अधिक होता है फ्रेंड्स। ठीक है, अब हमारा पच्चीसवां क्वेश्चन है, भाषा को सीखने के साधन कौन-कौन से हैं? तो इसका उत्तर है भाषा को सीखने के साधन निम्न हैं, जैसे कि पहला है अनुकरण के द्वारा, जैसे कि उसको बोला जाता है कि दोहरा दोहरा कर, अनुकरण मतलब दोहरा दोहरा कर बोलना से भाषा को सीख सकते हैं। दूसरा है खेल खेल विधि द्वारा, तीसरा है कहानी सुनकर, चौथा है वार्तालाप द्वारा और पांचवा है प्रश्नोत्तर विधि से हम लोग भाषा को सीख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा छब्बीसवां क्वेश्चन है, लड़कियां संकेतों द्वारा बात करना किस उम्र तक सीख जाती है? तो इसका उत्तर है छः वर्षों की उम्र में सीख जाती है। अब सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भाषा के विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो इसका उत्तर है भाषा के विकास को प्रभावित करने वाले कारक निम्न हैं, जैसे कि पहला लिंग है, दूसरा बुद्धि है, तीसरा स्वास्थ्य है, चौथा जनसंचार का माध्यम है, पांचवा समसमूह का प्रभाव, छठवां है सामाजिक आर्थिक स्थिति, सातवां पारिस सातवां पारिवारिक संबंध और आठवां विद्यालय और नौवां आस पड़ोस के वातावरण का प्रभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न 28, मनुष्य और पशु में मुख्य अंतर क्या है? तो उस इसका उत्तर है बुद्धि का। अब उनतीसवां क्वेश्चन है, बुद्धि को सबसे पहले किसने परिभाषित किया? तो इसका उत्तर है बुद्धि को सबसे पहले परिभाषित यूनान के दार्शनिकों ने किया। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा तीसवा क्वेश्चन है, आधुनिक काल में सबसे पहले बुद्धि को किसने समझाया? तो इसका उत्तर है अल्फ्रेड बिने ने 1904 में बताया।
हमारा इकतीसवां क्वेश्चन है, ईर्ष्या भावना कौन सी अवस्था में पैदा होती है? तो इसका उत्तर है बाल्यावस्था में ही ईर्ष्या की भावना जो है वह उत्पन्न होती है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा बत्तीसवां क्वेश्चन है, स्वप्रेम अपनी वस्तु से प्रेम की अवस्था कौन सी होती है? शैशवावस्था होती है। प्रश्न तैंतीस, सामाजिकता नापने की विधि कौन सी है? तो इसका उत्तर है सोशियोमेट्री। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न चौंतीस, सोशियोमेट्री स्केल का निर्माण किसने किया? इसका उत्तर है डॉक्टर एडलर ने। हमारा पच्चीसवां हमारा पैंतीसवां क्वेश्चन है, डॉक्टर एडलर ने कितनी क्रियाओं के आधार पर सामाजिक परिपक्वता को नापा था? इसका उत्तर है 117 सामाजिक क्रियाएं बताई जो जन्म से लेकर किशोरावस्था तक होती है। ठीक है फ्रेंड्स, प्रश्न छत्तीस है, बालक मानव ध्वनि व अन्य ध्वनि में अंतर करना कब सीख जाता है? तो इसका उत्तर है एक माह में सीख जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीसवां, अंतर्मुखीय व बहुमुखीय में से सामाजिक विकास किसका अधिक अंतर होता है? तो इसका उत्तर है बहिर्मुखी का। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एरिक्सन ने अपने मनोसामाजिक सिद्धांत में जीवन काल को कितने अवस्था में बांटा है? इसका उत्तर है आठ अवस्था में। ठीक है, हमारा उनतालीसवां क्वेश्चन है, विश्व में पहली बार मनोविज्ञान की प्रयोगशाला किसने कब और कहाँ स्थापित की? इसका उत्तर है विलियम वुंट ने अठारह सौ उन्यासी में की, जो कि जर्मनी में है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा चालीसवां क्वेश्चन है, सामाजिक विघटन की क्रियाएं किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर है तनाव, झगड़ा, लड़ाई, संघर्ष आदि को सामाजिक विघटन की क्रियाएं कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा इकतालीसवां क्वेश्चन है, शिक्षा में प्रयोजनवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन था? इसका उत्तर है विलियम्स जेम्स। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा बयालीसवां क्वेश्चन है, बच्चों के लिए सबसे अधिक शिक्षक वह है जो स्वयं बालक जैसा हो। यह कथन किसका है? यह जो कथन है वो मेंकेन ने कहा था। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न तिरालीस, शिक्षक आचार संहिता क्या है? इसका उत्तर है शिक्षकों के मानक व्यवहारों की सूचक पुस्तिका। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमारा चौवालीसवां क्वेश्चन है, शिक्षकों की योग्यताओं, प्रयासों एवं उसके व्यवहार का सही मूल्यांकन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो इसका उत्तर है उसके छात्रों के द्वारा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंतालीसवां, छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न किसके द्वारा किया जा सकता है? इसका उत्तर है तर्क संगत विचारों के प्रस्तुतिकरण के द्वारा। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न छियालीस, सामाजिक संयोजन का कठिन काल किसे कहा जाता है? इसका उत्तर है पूर्व किशोरावस्था को, जो लड़कियों एवं लड़कों दोनों के संदर्भ में है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा सैंतालीसवां क्वेश्चन है, छात्रों का विश्वास प्राप्त करने हेतु शिक्षक को उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? तो इसका उत्तर है मित्र जैसा व्यवहार करना चाहिए। प्रश्न अड़तालीस है, बच्चों के बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तरों को किस विद्वान द्वारा पहचाना गया था? तो इसका उत्तर है जीन पियाजे के द्वारा पहचाना गया था। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा उनचासवां क्वेश्चन है, बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था कौन सी है? तो इसका उत्तर है सात से बारह वर्ष तक होती है। ठीक है, हमारा लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? इसका उत्तर है सृजनात्मक। ठीक है फ्रेंड्स, यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए फ्रेंड्स, और आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ही कर देना।